सुनिए मेरा नाम रोहन है क्या आप मुझे बता सकती है कि आप कंप्यूटर से कौन-कौन जी सेवाईं प्रदान करती है हाँ बिल्कुल मेरा नाम गीता है और जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे पास इंटरनेट सुविधा योगत एक कंप्यूटर है जिसके जरिये मैं विभिन सेवाईं जैसे रेल टिकेट की बुकिंग, विभिन प्रकार की सूचनाय जानने में बिजली व मोबाइल फोन के बिलों का बुकतान, बैंक से लेंदेन, पैन कार्ड, पासपोर्ट का आवेदन, आदी-ादी सुविधाईं प्राप्त करा सकती अच्छा, इसका मतलब बेरे गाव वालों को इन कामों के लिए शेहर जाने की ज़रूत नहीं है? नहीं, बिल्कुल नहीं, यदि गाव में इंटरनेट युक्त कंप्यूटर सुविधा उपलब्ध है, तो गाव वालों को इन सुविधाउं को प्राप्त करने हेदू, शेहर जाने की आवश्यक्ता नहीं है अरे, ये तो बहुत ही अच्छा है, मुझे पूरा विश्वास है कि यह सब जानकर गाव वाले भी मेरी तरह बहुत प्रसन होंगे हाँ, बिल्कुल, आप इन्हें गाव वालों को अवश्य बताएए हाँ, बिल्कुल, आप इतनी दूर गए बगएर अपना बिजली का बिल भुक्तान यहीं से कर सकते हैं ऐसा है, तो ये मेरे लिए बहुत ही सुविधा जनक होगा क्या आप कम्प्यूटर के जरिये फसल के बजारू भाव भी बता सकती हैं? हाँ, बिल्कुल, मैं कम्प्यूटर पर इंटरनेट के जरिये बरतमान में फसल के भाव भी बता सकती हूँ यह तो अश्यरे जनक है कि हम यह सारी सुविधाएं गाउं में भी प्राप्त कर सकते हैं हाँ, इंटरनेट के जरीए यह सभी सुविधाएं आप अपने गाउं में ही प्राप्त कर सकते हैं मैंने सुना हैं कि आज कल इंटरनेट की सुविदा मुबाइल फोन तर भी उपलब्द है। क्या यह सत्य है? हाँ रोहन न केवल मुबाइल फोन बलकि आजकल लोग स्मार्ट फोन अत्वा टाबलेट पर भी इंटरनेट कनेक्शन का उप्योग बहुत सारे कामों के लिए करते हैं यह सब सुनने में बहुत रूचिकर लगता है कि आप मुझे कमप्यूटर, स्मार्टफोन और टाबलेट के बारे में शिखा सकती हैं? बिलकुल रोहन कृपया बैट जाएए मैं आपको कमप्यूटर, स्मार्टफोन और टाबलेट के बारे में और अधिक पताती हूँ बागी आप लोग भी पैट जाएए जिससे मैं आप सभी को डिजितल यंत्रों के बारे में और अधिक पता सकूँ सबसे पहले हम यह सीखते हैं कि कम्प्यूटर क्या है कम्प्यूटर एक इलेक्ट्रोनिक यंत्र है जिसका उपयोग, आकड़ों वसूचनाओं के संकलन वप्रसंसकरण के लिए किया जाता है कम्प्यूटर के जरिये मीलों दूर रहने वाले परिवार के सदस्यों वँ मित्रों से जुड़ा जा सकता है रेल टिकेट बुक कर आई जा सकते हैं बैंक खाते में लेंदेन किया जा सकता है सूचनाओं एकत्रित की जा सकती है खेल खेले जा सकते हैं गाने सुने जा सकते हैं और सिनिमां पिचर देखी जा सकती है अब हम कम्प्यूटर व उसके विभिन हिस्सों के बारे में सीखते हैं A computer is divided into two parts आपका मतलब है कि स्क्रीन पर दिखने वाले सभी आइकन्स सॉफ्ट्वेर होते हैं हाँ रोहन सॉफ्ट्वेर कम्प्यूटर में प्रोग्राम होते हैं जिनसे हम भाती-भाती के काम करते हैं अब हमें विभिन उपकर्णों के विशे में जानना चाहिए जिनसे कम्प्यूटर बनता है कम्प्यूटर के तीन अंग होते हैं पहला, Input Device दूसरा, Processing Device तीसरा, Output Device जैसे एक ट्राक्टर को चलने के लिए डीजल अथवा पेट्रोल की आवशक्ता होती है ठीक उसी तरह कम्प्यूटर में डाटा भरने निर्देश अत्वा सूचनाई संकलित कर विभिन कारे करने के लिए उपकर्णों की आवशक्ता होती है इन चित्रों को देखो ये कुछ Input Devices हैं जिनका प्रयोग कम्प्यूटर में होता है ये Input Device निमन है Pen Drive, Mouse, Keyboard, CD, Microphone, Keyboard और Mouse प्राथमिक Input Devices है यह बिल्कुल Type Writer के Keyboard की तरह दिखता है हाँ इसमें कुछ अतरिक बटन अवश्य है सामाने Keyboard के बटनों के साथ इसमें कुछ अंक एवं विशेश बटन अवश्य होते है क्या आप मुझे बताएंगी कि इन विशेश बटनों का प्रयोग किसले किया जाता है अंक बटनों की साहिता से कैलकुलेटर की भाती कंप्यूटर में अंक भरे जाते हैं नविकेशनल बटन मार्ग दर्शक बटन होते हैं जो मॉनिटर पर पेज दिखने में सहायक होते हैं प्रोग्राम में पेज अप बटन विशे के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर आगे बढ़ाता है प्रोग्राम में पेज डाउन बटन विशे के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर पीछे करता है प्रोग्राम में Home बटन करसर को विशे के आरंभ में ले जाता है प्रोग्राम में End बटन करसर को विशे के अंतिम लाइन में ले जाता है प्रोग्राम में ये तीनों बटन संपादन बटन कहे जाते हैं जो कम्प्यूटर में पठनीय विशे में संशोधन करने में सहायक होते हैं ज्यादतर लेक संपादन प्रोग्रामों इंसर्ट बटन का प्रयोग किसी लेक में शब्दों को भरने और लिखावट पर शब्दों के पुनरलेखन में होता है डिलीट बटन लेक संपादन प्रोग्रामों में एक एक कर अक्षर दाई और मिटाता है बैक स्पेस बटन लेक संपादन प्रोग्रामों में एक एक कर अक्षर बाई और मिटाता है ये चार बटन किस काम के लिए प्रयोग किये जाते हैं? ये चारो बटन दिशा निर्देशक बटन कहलाते हैं। ज्यादतर लेक संपादन प्रोग्रामों में दाईं की तरफ तीर के निशान वाला बटन करसर को स्क्रीन पर दाईं की और ले जाता है। क्या तुम F1 से F12 तक के बटनों को देख रहे हो। यह बटन फंक्शन बटन कहलाते हैं। यह बटन कम्प्यूटर पर सक्रीय प्रोग्राम के अनुसार निर्दिश्ट किये गए विशेश कारे को निश्पादित करते हैं। ज्यादतर प्रग्रामों में Escape बटन चल रही प्रक्रिया समाप्त कर देता है। यह बिल्कुल वैसे ही होता है जैसे की टास्क बार के स्टार्ट बटन पर क्लिक करने से होता है। अब तक हमने कीबोर्ड के विभिन बटनों के बारे में सीखा, अब हम माउस के बारे में सीखते हैं माउस एक दिखाने, निर्देशन करने वाला यंत्र है, जिसका प्रयोग, कम्प्यूटर स्क्रीन पर दिखने वाले विशे, आइकन्स को इंगित कर उनसे परस पर संबंद बनाने में होता है आप देखेंगे कि जैसे ही माउस चलाया जाता है, वैसे ही माउस चलाया जाने की दिशा में एक छोटा तीर स्क्रीन पर चलता है इस तीर को पॉइंटर कहते हैं, पॉइंटर की सहायता से कम्प्यूटर को प्रक्रिया के लिए डाटा वर निर्देश उपलब्द कर आए जा सकते हैं माउस पर दो बटन भी होते हैं, बाया बटन और दाया बटन माउस के दोनों बटनों के बीच में एक खूमने वाला चक्का भी होता है, जिसकी मदद से प्रलेक या डॉक्यूमेंट और वेब पेज पर आसानी से चला जा सकता है ये माउस द्वारा किये जा सकने वाले कुछ कारे हैं माउस के बाय बटन को एक बार दबा कर स्क्रीन पर किसी प्रोग्राम को चुना जा सकता है माउस के बाय बटन को लगातार दो बार बिना किसी अंतराल के दबा कर क्लिक कर किसी प्रोग्राम के अंदर प्रवेश किया जा सकता है माउस के दाएं बटन को दबाए जाने पर इंडेक्स मेनू खुलेगा घूमने वाला चक्का स्क्रीन पर पेज को उपर नीचे खिसकाने में हमारी सहायता करता है जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहू को पीसने में ग्राइंडिंग मिल एक प्रोसेसिंग मशीन की तरह काम करती है उसी तरह कम्प्यूटर में वह यंत्र जो डाटा संग्रहन और संरक्षन को नियंत्रित करते हैं वह प्रोसेसिंग डिवाइस कहलाते हैं कम्प्यूटर प्रोसेसर या CPU प्रोसेस की जाती है फिर computer की memory या RAM में संरक्षित की जाती है जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहूं को पीसने में grinding mill एक processing machine की तरह काम करती है जिस तरह अनाज और भूसे को अलग-अलग करने वाला thresher एक output machine है उसी तरह computer के साथ परिणाम को दिखाने के लिए जो यंत्र प्रयोग में लाए जाते हैं उन्हें output यंत्र कहते हैं monitor एक बहुत ही सामाने output यंत्र है monitor screen है जिसका प्रयोग output जैसे शब्दों, अंकों वचित्रों को देखने में होता है monitor दो तरह के होते हैं cathode ray tube और flat panel display printer computer से प्रसंस्कृत डाटा लेता है जिसे soft copy कहते हैं और उसे छापकर निकालता है जिसे hard copy कहते हैं computer पर दिखने वाले किसी चित्र या लेक को soft copy कहते हैं तथा उसे के छपे हुए को hard copy कहते हैं printer तीन तरह के होते हैं inkjet printer, laser printer और dot matrix printer speaker एक output यंत्र जिसके द्वारा हम आवाज सुनते हैं speaker के बिना हम गाने अत्वा आवाज विश्यों आदी को सुन नहीं सकते headphone computer से आवाज आउटपुट देता है ये speaker की तरह होते हैं किन्तु इन्हें कानों पर पहना जाता है इसलिए एक समय में केवल एक ही व्यक्ती आउटपुट सुन सकता है projector एक आउटपुट यंत्र है जिससे किसी लेक या चित्र को समतल स्क्रीन पर दिखाया जाता है अधिकतर projector का प्रयोग सम्मेलनों में या प्रस्तुती करण में होता है जिसके द्वारा प्रदर्शित होने वाले कई लोग एक साथ देख सकते हैं अब तक हमने कई तरह की इन्पुट प्रोसेसिंग व आउटपुट डिवाइसों के बारे में चाना है अब हम लोग मज़ेदार गतिविधी में भागें प्रतेक प्रेश्ण के लिए सही विकल्प चुने सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा प्रयास दीदी, कम्प्यूटर, साय डाटा कहा संचित करता है? जिस तरह तुम्हारा दिमाग बहुत सी आवश्चक चीजों को याद रखने में तुम्हारी मदद करता है उसी तरह कम्प्यूटर डाटा संचित करता है जिसे computer memory कहते हैं computer की memory दो तरह की होती है प्राथमिक अथवा मुख्य memory और दुतियक memory मुख्य प्राथमिक memory बहुत तेज है इसे RAM कहते है इसका Earth Random Access Memory अथवा RAM होता है computer की गती RAM पर निर्भर करती है data और निर्देश मुख्य memory में संचित रहते हैं जहां से ये process कर result प्राप्त करने के लिए CPU में पुनह प्राप्त किये जा सकते हैं RAM वह memory होती है जहां सारे program संचित किये जाते हैं computer की गती RAM पर निर्भर होती है cache memory वह memory है जो RAM का अंग होती है और processor के बहुत पास होती है इसका प्रयोग processing गती को सुधारने में किया जाता है प्राप्तमिक memory सीमित होती है इसलिए असीमित डाटा को सुरक्षित करने के लिए द्वित्यक memory का प्रयोग करते हैं चुकि computer द्वित्यक memory पर सुरक्षित डाटा को सीधे प्रोसेस नहीं कर सकता अतय प्रोसेस करने के लिए पहले RAM पर उसकी नकल तयार की जाती है ये कुछ device हैं जो द्वित्यक memory की तरह कारे करती है pen drive, hard disk और DVD तो एक computer डाटा को अबने memory में कैसे सुरक्षित करता है computer सभी सुचनाएं केबल दो अंकों 0 और 1 में संक्षित करता है एक अकेली binary digit अर्थाद 1 अथवा 1 0 को bit कहते हैं 8 bits के group को 1 byte कहते हैं इस सार्णी को देखो इसमें bits और bytes के बीच की संबंध को दिखाता है निर्देश जो कारे पूरा करने और hardware को नियंतरत करने के लिए प्रयोग किये जाते हैं Software कहलाते हैं Software programs निर्देशों का योजनाबद क्रमवार समू है जो computer को निर्देशित करते हैं कि क्या करना है और कैसे करना है Software दो प्रकार के होते हैं Application software और System software Application Software वो प्रोग्राम होते हैं जो उप्योग करता को कम्प्यूटर में विशिष्ट कारे को पूरा करने में मदद करते हैं Microsoft Word और Open Office Draw एप्लिकेशन सौफ्ट्वेर के उदाहरन है जो प्रोग्राम कम्प्यूटर हाडवेर से सीधे जुड़े होते हैं System Software कहलाते हैं कम्प्यूटर चलाने के लिए आपको एक Operating System की आवशिक्ता होती है जो एक System Software है हमारे आगे बढ़ने से पहले इस Activity में भाग लेते हैं प्रते एक प्रेशन के लिए सही विकल्प चुने सही है अच्छा प्रयास सही है अच्छा प्रयास गिता ये सब रुचिकर है मैंने पहले कभी भी Computer नहीं चलाया है क्या तुम मुझे बता सकती हो कि Computer कैसे स्थापित किया जाता है और कैसे चलाया जाता है अवश्य जाचा मैं सब कुछ समझा दूँगी सबसे पहले मैं आपको Computer के विभिन अंगों से परिचित कराती हूँ यह Monitor है यह Television की तरह है और इसकी स्क्रीन पर Output देखा जाता है यह System Box है इसमे Central Processing Unit अर्थात CPU होता है यह CPU ही Computer का मुख्य दिमाग होता है यह Keyboard और Mouse है यह दोनो Input Device हैं जिसके द्वारा Computer में डाटा भरा जाता है Computer को जोडने के लिए सबसे पहले उसे मेज पर रखिए तब System Box के बगल में Monitor रखिए System Box के पीछे का भाग देखिए इसमें विभिन डिवाइसें जोडने के लिए खाचे बने हैं जिनें Port कहते हैं अब इस तरह से Monitor सिस्टम से जोडा जाता है System Box Video Port को VGA Port कहते हैं इससे Monitor को जोडने वाले तार को VGA Cable कहते हैं VGA Cable के एक सिरे को सिस्टम के VGA Port से तथा दूसरे को Monitor से जोडा जाता है Keyboard दो प्रकार के Connectर वाले होते हैं PS, 2 Connector अथवा USB Connector Keyboard को Connect करने के लिए उसके Connector को SISTम के उप्युक्ट Port में जोडा जाता है Mouse तीन प्रकार के Connector वाले होते हैं PS, 2 Connector, USB Connector अथवा Serial Connector Mouse को Connect करने के लिए उसके connector को system के उप्युक्त port में जोड़ा जाता है उसी तरह यदि आप printer को जोड़ना चाहते हैं तो उसके connector जो इन दो में से किसी एक प्रकार का हो सकता है समानांतर port अथवा USB port को system के उप्युक्त port में जोड़ दे कम्प्यूटर दो बिजली सप्लाई के तारों के साथ आता है एक बिजली सप्लाई तार को system unit के बिजली सप्लाई प्लग में तथा दूसरे तार को monitor के port से प्लग करें उसके बाद दोनों तारों को बिजली के port से या UPS से जोड़ें क्या आप हमें दिखा सकती हैं कि कम्प्यूटर को कैसे जोड़ते हैं बिल्कुल कम्प्यूटर चालू करने के लिए निम्न कारिवाहियों का अनुसरन करें पहले system unit वह monitor दोनों की बिजली सप्लाई चालू करें तब system unit का power button दबा कर उसे चालू करें आप कुछ क्षण इंतिजार करें और देखें कि monitor पर डिस्प्ले आने लगा है इसे boot screen कहते हैं धीरे धीरे सभी software लोड हो जाएं तो computer प्रयोग के लिए तयार है धन्यवाद गीता पहली बार न केवल computer को देखा है बलकि उसे चालू करना भी सीखा है हाँ, computer के विशी में यह सब बताने के लिए धन्यवाद दीदी अब क्या आब हमें mobile phone वो tablet के बारे में भी बता देंगी बिल्कुल रोहन, मैं तुम्हें सिखाऊंगी कि mobile phone वो tablet कैसे चलाते हैं हाँ, मैं भी इन चीजों के बारे में सीखना चाता हूँ हाँ, पहले हम mobile phone वो tablet के विभिन अंगों, कार्यों वो उप्योगों के बारे में चानते हैं जैसे आप जानते हैं कि basic mobile phone एक ऐसा यंत्र है, जिससे आप call कर सकते हैं call प्राप्त कर सकते हैं, वो message लिख कर भेज सकते हैं, वो प्राप्त कर सकते हैं आधुनिक mobile phoneों में कई तरह की विशिशताएं होती हैं जैसा की internet, खेल, कैमरा, वीडियो गेम और मार्ग निर्देशन प्रनाली, यह phone smartphone कहलाते हैं कुछ mobile phoneों में दो-दो SIM card एक साथ ही fit हो जाते हैं, इन्हें dual SIM phone कहते हैं फोन के विभिन अंगों को देखें गिता, क्या तो मुझे दिखा सकती हो कि फोन में SIM व बैटरी कैसे डालते हैं? बिल्कुल, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें पहला, फोन को switch off कर दें और पीछे का cover निकाल दें उसके बाद फोन की battery निकाल दें तब SIM खाचे में SIM डाल दें अंत में battery वक कवर पुनह लगा दें और फोन को चालू करें धन्यवाद गीता, मुझे फोन की battery चार्ज करने में भी समस्या होती है चिंता ना करें, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें पहला, चार्जर को दिवार पर बिजली के बोर्ड में लगाएं तब चार्जर को फोन में लगाएं कुछ समय बाद, जब mobile battery फुल दिखाए तो पहले चार्जर को फोन से निकालें, फिर दिवार से निकालें मैं आपको सिखाती हूँ कि फोन के बटनों को लॉक वो अनॉक कैसे किया जाता है चाचा, जब आप लंबे समय तक फोन का प्रयोग न कर रही हूँ तो उसे लॉक करके रखना अच्छा होता है इसकी यह प्रक्रिया है फोन लॉक करने के सिलेक्ट मेन्यू पर जाईए और स्टार बटन दबाईए अब यह लॉक कैसे खुलेगा? इसे खोलने के लिए फोन का अनलॉक बटन दबाईए और तब स्टार बटन दबाईए आप अपने मोबाईल के विशेशताएं देखने के लिए पहले मिनू आइकन चुएं या मिनू बटन दबाईं जिससे फोन के सारे फीचर दिखाई पढ़ने लगेंगे और पीछे जाने के लिए पीछे आइकन को चुएं या बटन को दबाईं पुनहा आरंभ में जाने के लिए होम आइकन को चुएं या बटन को दबाईं बेसिक फोन अथवा टच स्क्रीन फोन, रिंग टोन, घंटी बदलने के लिए नेमन प्रक्रिया अपनाएं बेसिक फोन के लिए पहले मिन्व चुने, फिर सेटिंग, तब टोन चुने और फिर खिसक कर रिंग टोन पर जाएं तब गैलरी खोलने के लिए खिसक कर गैलरी पर जाएं जहां पर कई रिंग टोनों की सूची दिखाई देगी अब आप अपनी इच्छानुसार टोन का चैन कर सकते हैं तच्स्क्रीन फोन, ringtone बदलने की प्रक्रिया पहला, होम आइकन को चुए, फिर मिनू आइकन को चुए फिर, पर्सनलिजेशन, सेटिंग्स आइकन को चुए, फिर सेटिंग आइकन को चुए फिर Profile Setting आइकन को चुए, तब Ringtone या Notification Ringtone आइकन को चुए, तब Ringtone की सुची में खिसा कर अपनी इच्छानुसार Ringtone चुने, तब ठीक OK आइकन को चुए. मैं अपने फोन में अलारम सेट करना चाहता हूं. क्या सुबह जल्दी अलाम सेट करने में आप मेरी मदद कर सकती हैं? कर संपन्न चुने, टच स्क्रीन फोन में निम्न प्रक्रिया अपनाएं, पहले मेनू को चुए, तब घड़ी को चुए, तब अलाम को चुए, अलाम का समय सेट करके सेव चुने. दीदी, क्या आप हमें टाबलेट के बारे में बता सकती हैं? हाँ, जरूर, मैं अभी बताने ही वाली थी. टाबलेट एक compact device है, जो एक smartphone अत्वा, एक laptop, अत्वा computer की तरह है. आजकल टाबलेट अपने सुविधा जनक आकार और feature के सरल उपयोग के कारण बहुत लोकप्रिये हो गए हैं. इनका उपयोग हम इंटरनेट पर ब्राउजर, मेल चेक करना, डाउनलोड और किताबें पढ़ने, गेम खेलने, वीडियो देखने के अलावा संगठक के रूप में किया जा सकता है. टाबलेट विभिन प्रकार के होते हैं. यहाँ पर कुछ हैं. बुकलेट टाबलेट पीसी का सबसे सरलतम रूप है, जो किताब की तरह दिखता है. इस डिपाइस के दोनों तरफ डिस्प्ले होता है, और इसकी कारेप्रणाली दोनों तरफ चूने से कारे करती है. यह हस्तलेग को पहचानने वाला सौफ्ट्वेर होता है, जो तुम्हें स्क्रीन पर वैसे ही लिखने की अनुमती देता है, जैसे कि आप पेपर पर लिख सकते हैं. स्लेट, सबसे साधारन और सबसे ज्यादा पाया जाने वाला टाबलेट पीसी है, जो अधिकतर मनुरंजन के लिए, फिल्म देखने के लिए, इंटरनेट चलाने के लिए, वीडियो देखने, वीडियो कॉल करने और दोस्तों के साथ चैट करने के लिए प्रयोग किया जात Convertible Tablet लगभग पारमपरिक लाप्टॉपों की तरह के ही होते हैं। दिये गए स्लोट के जरिये स्लेट PC में जोड कर टाबलेट PC में बदले जा सकते हैं। एक रगड टाबलेट उन उपियोग करताओं के लिए अच्छा है जो कठिन बातावरन परिस्थितियों में कारे करते हैं। इनके अंदर की हाड ड्राइव जटकों को सहन करने वाली और इनका सुरक्षात्मक क्ववच इन्हें काफी टिकाउ बनाता है। यह एक बात आपके लिए ध्यान में रखना अति आवश्यक है कि प्रतम बार इनका उपियोग करने से पूर्व इनकी बैटरी को कम से कम 6-7 घंटे चार्ज करना चाहिए जब तक कि बैटरी पूर्ण रूप से चार्ज ना हो जाए। हम बैटरी कैसे चार्ज करते हैं। हम बैटरी के पूरा चार्ज होने के बाद चार्जर को प्लग से हटा देना चाहिए। डिवाइस में उर्जा सन्रक्षन हेतू पावर सेव बटन को दबा कर स्क्रीन को बंद किया जा सकता है। स्क्रीन को पुनह चालू करने के लिए यह प्रक्रिया दोबारा करें। डिवाइस को बंद करने का सही चरीका क्या है? जब आपको डिवाइस बंद करनी हो तो निम्न चर्णों का अनुसरन करें। पहले पावर बटन को कुछ खशन के लिए दबा कर रखें। तब टाबलेट को बंद करने के लिए मेनू खुलने पर दिखाई देगा। तब स्क्रीन को एप्लिकेशन आइकन्स शॉर्टकट फोल्डर को जोड करके कस्टुमाइज कर सकते हैं। अतिरिक्त डिस्प्ले स्क्रीन के लिए स्क्रीन को दाएं अत्वा बाएं खिसकाएं। तो तुमने सीखा कि कैसे लैप टॉप, कम्प्यूटर, मोबाइल फोन और टाब लेते हैं। प्रतिक प्रश्णी के लिए सही विकल्प चुने।